हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है MK Academy में। और आज हम एग्जाम से पहले की अंतिम तैयारी करा रहे हैं RRB NTPC का। जैसे कि एग्ज़ाम चल रहा है और जो भी एनालिसिस हो रही है, जिसमें कि general science के जो कि फिजिक्स यानी बायोलॉजी के जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और किस तरीके से पूछे जा रहे हैं, वो क्वेश्चन मैं आज आपको कराने जा रहा हूँ। 51 क्वेश्चन है और इसमें से हंड्रेड परसेंट आपका हंड्रेड परसेंट बिल्कुल फंसने वाला है। और आप क्वेश्चनों को देखिए, वीडियो को पूरी देखिए, कंप्लीट वीडियो को प्लीज़ स्किप ना करें। और एक से एक सवाल बहुत ही अच्छा है जो कि बार-बार एग्जामिनर पूछ रहा है। यानी दो शिफ्ट यानी दो दिन हो गए एग्ज़ाम होते होते, और आज हमारी कितनी तारीख है, तीस तारीख है, और आज हमारा तीसरा दिन है एग्ज़ाम का। और इसमें से जो ज़रूर क्वेश्चन फंसने वाले हैं और आगे भी जो चलता रहेगा, ये फरवरी तक एग्ज़ाम चलने वाला है, तो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए, और वीडियो को लाइक करते रहें जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर देरी ना करते हुए। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि फूलों के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहते हैं फूलों के अध्ययनों को? तो फूलों के अध्ययनों को कहते हैं एंथोलॉजी, ठीक है। फूलों के अध्ययनों को एंथोलॉजी कहते हैं। तो हमारा यहाँ से बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं, वैज्ञानिक अध्ययनों को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? तो एंटो, एटोमोलॉजी ठीक कहते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ से हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि निम्नलिखित विषयों में से कौन सा विषम जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? किससे संबंधित है? तो जानकी की, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषम जनसंख्या एवं मानव समुदायों के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? कौन सा है? तो जानकी अभी बताया था, ये दोबारा रिपीट हो गया, तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ से सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को कहते हैं। तुलनात्मक अध्ययनों को कहते हैं, क्या कहते हैं? इथनोलॉजी, इथनोलॉजी कहते हैं। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, जैव जैविक जगत में होने वाले कार्य पूर्ण एवं सिद्धांत के अध्ययनों के इस ज्ञान को मशीन जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं ए ऑप्शन हमारा यहाँ से सही हो जाएगा, बायोनिक्स कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? बायोनिक्स कहते हैं। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट चैनल पर नया जुड़ा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए, और आ, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करते रहें।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि पोलियो पोलियो वनस्पति के अंतर्गत अध्ययन कहते हैं। पोलियो वनस्पति के अध्ययन क्या कहते हैं? तो इसमें क्या है, आ जाएगा जंतु, जीवांश, शैवाल, फफूंदी, मगर इनमें से कोई नहीं। तो ये होता है हमारा पादप। क्या होता है? पादप जीवांशों में, ठीक है। कितने में, किसमें होता है? पादप जीवांशों में, ठीक है। ये वो क्वेश्चन है जो कि बार बार, जो हमारी अभी तक छः शिफ्ट हो चुकी हैं दो दिन में, ये बार बार पूछे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि रेशम कीट पालने को कहते हैं, रेशम कीट पालने को क्या कहते हैं? तो ये बोलते हैं भाई सेरी, सेरीकल्चर, ठीक है, सेरीकल्चर बोलते हैं। सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। एपीकल्चर, एपीकल्चर किसे बोलते हैं? एपीकल्चर व्यवहारिक स्तर पर शहद उत्पादन तथा फसलों के लिए होता है, जो कि मधुपक्षी कहते हैं उसे एपीकल्चर कहते हैं। और हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर हमारे पुष्प व फल, पुष्प व फल दोनों व, पौधों का अध्ययन करने के लिए कहते हैं, जो उनकी खेती करता है। और फेलोरिकल्चर बोलते हैं हमारे सजावट के लिए काम आने वाले पुष्पों का अध्ययन करने के लिए, ठीक है। मगर रेशम के कीट पालने को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर करते हैं। तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। मधुमक्खी के पालन को क्या कहते हैं? अभी बताया था हमने, तो एपीकल्चर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एपीकल्चर बोलते हैं। मधुमक्खी का उपयोग किया जाता है एपीकल्चर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, सही सुमेलित नहीं है। तो भाई फूलों की खेती को क्या कहते हैं? फूलों की खेती को कहा गया था अभी फेलोरिकल्चर, और फसलों की खेती को कहते हैं ग्रेनों की, और फलों की खेती को पोमोलॉजी, मगर सब्जी की खेती को हॉर्टिकल्चर नहीं कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ से क्या है, क्या हो जाएगा? ये हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें ये गलत पूछ रहा है, ठीक है, हॉर्टिकल्चर नहीं करते हैं, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि सुमेलित सही नहीं है, तो ये हमारा सुमेलित सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें ये कह रहा है कि निम्नलिखित युगों में सुमेलित सही नहीं है। इसमें भी हमें क्या देखना है, सुमेलित सही नहीं है, तो इसमें देखना है पीसी कल्चर, पीसी कल्चर लाख की लाई, ये हमारा क्या है, सही नहीं है। तो इसमें क्या है, सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। हॉर्टिकल्चर हमारे फूल के लिए आता है, एल्पी कल्चर शहद की मक्खी यानी मधुमक्खी के लिए आता है, और सेलूकल्चर सिल्क वर्मा के लिए आता है। तो इसमें गलत पूछ रहा है, तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित है शब्द और अर्थ में, ठीक है, कौन सी सुमेलित है? लेक्सिकोग्राफी शब्दकोश का संकलन, यानी पहली ही हमारी यहाँ से क्या है, सही होगी, बाकी की हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ वही ऑप्शन पढ़ें जो आपको आता है, ठीक है। अगर तुम्हें डाउट है तो उन्हें चारों को पढ़ें।
और ये आते हैं ले <clears throat> लेक्सिकोग्राफी का संबंध किससे है? किससे है लेक्सिकोग्राफी का? तो वो हमारे शब्दकोश के संयोजन से है। किससे? शब्दकोश के संयोजन से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि सब्जी के लिए काम आने वाले पौधे के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहते हैं? एलोरिक कल्चर बोलते हैं। सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के लिए एलोरिक कल्चर कहते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन वो रिपीट कर रहा है बार बार एग्जाम में, तो वीडियो को जरूर पूरा कंप्लीट देखें। वीटीकल्चर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्पादन होता है? वीटीकल्चर, वीटीकल्चर अंगूर के लिए होता है। सबसे पहले ध्यान रखना, वीटीकल्चर हमारा किसके लिए होता है? ग्रेप्स के लिए होता है। इसको जरूर याद करना, ये क्वेश्चन आपका जरूर आने वाला है, ठीक है। अब कह रहा है कीट स्वर्व स्वर्धन क्या है? कीट, कीट क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? कीटों की वृद्धि करने वाला विज्ञान है, ठीक है। कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान को हम कीट संवर्धन कहते हैं। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कहता है वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है, कौन से में होता है? अर्थवर्म में। तो यहाँ से हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो, मैंने उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वहाँ से आपको नई नोटिफिकेशन, जिन्हों का एग्जाम नहीं हुआ है अभी उनको क्या है, नई साल पर या एक या दो जनवरी को मैसेज आने वाला Railway की तरफ से, जिन्हों के अभी मैसेज नहीं आया था Railway एग्जाम का लिए, क्योंकि फिर सोलह जनवरी से फिर आपके फरवरी तक एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं NTPC का। बिल्कुल ना घबराएं जो भी बच्चे तैयारी में जुटे हुए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये है जीरो जेरोटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? तो ये भाई बुद्धि के लिए संबंधित है। तो हमारा यहाँ से डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये पूछ रहा है कि जेटिक्स, जेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? जेटिक्स किसका अध्ययन है? तो ये भाई अनुवांशिकता के विचारों का अध्ययन है। तो हमारा यहाँ से डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वृद्ध अवस्था के काल प्रभाव के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा को कहते हैं, क्या कहते हैं? जेरोटिक्स, जेरो जेरोटोलॉजी, जेरोटोलॉजी बोलते हैं भाई। क्या बोलते हैं? जेरोटोलॉजी बोलते हैं। तो हमारा यहाँ से हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? जीव यानी वृद्ध होने की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन यानी बार बार रिपीट हुआ है, किस तरीके से? जेरोटोलॉजी बोलते हैं। तो यहाँ से हमारा ए ऑप्शन, वो यानी किसी भी तरीके से क्वेश्चन को उल्ट पलट करके कहीं से भी पूछ सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, पेडोलॉजी निम्न वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। पेडोलॉजी किससे है? तो भाई ये मिट्टी से है, तो हमारा यहाँ से बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर कर सकते रहें, ठीक है। तो भाई अस्थियों के अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? अस्थियों का, ठीक है। अस्थियाँ माने होती हैं हड्डियाँ। हड्डियों का अध्ययन किस पे किया जाता है? तो ये कहा जाता है हमारा ए ऑप्शन है यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा, एस्टियो एस्टियोलॉजी, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ से सही हो गया, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आती है? अभी बताया है किसके अंदर आती है, आइस्टियोलॉजी के अंदर आती है। तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, या तो वो हड्डी दे सकता है या वो अस्थियाँ दे सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना क्या कहलाता है? सर्पों यानी सांपों के विषय में जानकारी प्राप्त करने के लिए हमें क्या किया जाता है? तो ये किया जाता है हमारा सेप्रो सेप्रोट्रोलॉजी, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेप्ट्रोलॉजी के तहत सांपों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। जीव विज्ञान की वह शाखा है ये जिसके अंतर्गत उभयचर तथा सरीसृपों का अध्ययन किया जाता है। उभयचरों तथा सरीसृपों का अध्ययन किया जाता है, उसे सेप्रोट्रोलॉजी बोलते हैं। क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि पृथ्वी का सबसे पुराना जीव कौन सा है? कौन सा है भाई सबसे पुराना जीव? तो ये है नील हरित शैवाल। ये है हमारा नील हरित शैवाल। यहाँ से हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव नील हरित शैवाल है। ये ऐसे प्रथम जीव है जिन्होंने सूर्य के प्रकाश एवं जल का प्रयोग से भोजन का निर्माण करना प्रारंभ किया। इसी प्रकार का से उत्पन्न हुई ऑक्सीजन गैस और वायुमंडल में फैलने लगी, जो अन्य जीवों के विकास में सहायक हुई थी, ठीक है। तो नील हरित शैवाल को याद करना, पृथ्वी का सबसे पुराना जीव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है, डार्विन द्वारा प्रसिद्ध प्राकृतिक वर्णवाद निम्न में से किस पर आधारित है? तो भाई किस पर आधारित है ये मेरे प्यारे दोस्तों? ये क्या है, ओवर प्रोडक्शन के लिए भी है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग फॉर एजुकेशन एवं वेरिएशन के लिए भी है, और ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के लिए भी, यानी उपयुक्त सभी हो जाएगा। डी ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पे स्पेसीज किसने लिखी थी? किसने लिखी थी भाई ये? ये हमारे डार्विन ने लिखी थी, डार्विन ने लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? डार्विन ने किया था, ठीक है, डार्विन ने किया था। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ये कह रहा है जैव विकास के सर्वप्रथम किसने समझाया था? किसने समझाया था जैववाद को? तो ये हमारे लेक मार्क ने समझाया था। तो यहाँ से डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ऐसी ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। आपको टेन यानी दस महत्वपूर्ण प्रश्न मैथमेटिक्स के, दस महत्वपूर्ण प्रश्न आपके रीजनिंग के कंटिन्यू मिल रहे हैं और आपकी general science के भी क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं फिफ्टी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि जैव विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने को स्पष्ट किया जाता है। क्या किया जाता है? अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग की किए जाने से, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ए ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि भारत में विशाल वन्य बिल्लियों में से किसके बारे में कहा जाता है कि वह हाल में ही लुप्त हो गई हैं? कौन सी लुप्त हो गई मेरे प्यारे दोस्तों? जो हमारे टाइगर होते थे, चीता, वो हमारे लुप्त हो गए हैं, ठीक है, कुछ ही रह गए हैं पॉइंट परसेंटों में, ठीक है। आधुनिक हाल मनुष्य के हाल का पूर्वज है, ठीक है, कौन सा है? जवा मनुष्य। कौन सा है? नहीं, ये है क्रो मैग्नोक मनुष्य, ठीक है। तो इसमें बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्रो मैग्नोक मनुष्य आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज, तो कौन है? क्रो मैग्नोक मनुष्य। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मछली है? कौन सा है भाई? समुद्री कुंबलर, समुद्री गाय, समुद्री बांग, समुद्री घोड़ा। भाई समुद्री जो घोड़ा होती है वो एक मछली होती है, ठीक है। तो सी ऑप्शन यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, सबसे बड़ा स्तनपायी कौन है? सबसे बड़ा स्तनपायी व्हेल मछली है, आप सभी को पता होगी। तो यहाँ से हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि व्हेल निम्न वर्गों में से किस वर्ग का प्राणी है? ठीक है, किस वर्ग का प्राणी है व्हेल? तो ये भाई स्तनपायी है, ठीक है, कितनी है? स्तनपायी है। तो यहाँ से हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, स्तनपायी है व्हेल मछली हमारी। <clears throat> नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्तनपायी है? भाई कौन सा है, कौन सा स्तनपायी है हमारा? व्हेल मछली स्तनपायी है, व्हेल मछली को ही अभी हम पढ़ रहे हैं। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? डी ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि निम्न प्रजातियों में से कौन सी दांत वाली व्हेलों की विशालतम है? कौन सी है भाई? तो ये हुआ हमारी स्पर्म व्हेल, ठीक है, ये <clears throat> व्हेलों की विशालतम है जो कि दांत वाली है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता? कौन है भाई वो? एकिडिना। एकिडिना है ये, जो कि अंडे नहीं सीधे बच्चे नहीं देता, ये अंडे न, वो देता है, ठीक है। एकमात्र अंडे देने वाली स्तनधारी जीव है ये, एकमात्र अंडे देने वाली स्तनधारी जीव है, इसको याद रख लेना, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि उड़ने वाला स्तन स्तनपायी है। उड़ने वाला क्या है भाई? स्तनपायी। आपको सभी को पता होगी, चमगादड़ है जो कि रात को उड़ती है। चमगादड़ वो स्तनपायी होती है, वो अपने बच्चे को दूध पिलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है निम्नलिखित में से उड़ने वाले जीवों में कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता? कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता? कौन सा नहीं होता? चमगादड़, कौवा, चील, तोता, किसमें नहीं आता? <clears throat> तो ये आता है हमारा चमगादड़ है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये कह रहा है निम्नलिखित जंतुओं पर विचार कीजिए, समुद्री गाय, समुद्री घोड़ा, समुद्री सिंह, ठीक है। तो इसमें से कौन सा हमारा स्तनधारी है? भाई समुद्री गाय हमारी स्तनधारी है, ठीक है, और समुद्री सिंह हमारा स्तनधारी है। तो हमारा ऑप्शन ए और थ्री बिल्कुल सही हो जाएंगे। स्तनधारी यानी जो, जो समुद्री गाय है हमारी एक विशाल शाकाहारी समुद्र स्तनधारी है। समुद्री घोड़ा एक प्रकार की कोशिकिक मछली है। समुद्री सिंह भी एक स्तनधारी है। जो एक मछली है, समुद्री घोड़ा एक हमारी मछली है, तो इसलिए ये नहीं होगा हमारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं किसमें? स्थानीय में। तो हमारे भाई कौन सा डी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ से सही हो जाएगा, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से सील किस जाति का है? सील किस जाति का स्तनपायी होता है भाई? सील हमेशा याद रखना, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ये कहता है निरीक्षण प्राणी कौन सा है? निरीक्षण प्राणी कौन सा है? तो भाई ये है हमारा ऑटर। सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ से सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि एम अम्पीफा, अम्पीफा बताता है, एम्पीफा बताता है ये एक जल एवं स्थल दोनों पर ही तरह से रह सकने वाले पशुओं को कहता है एंथीथा, ठीक है। तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा गुण मनुष्य को अन्य सभी वानरों गुणों की प्रकृति से करता है? तो क्या करता है भाई? ये करता है हमारा जानने की इच्छा प्रकट करता है, ठीक है। गुण मनुष्य के अन्य सभी वानरों गुणों के प्रकट होता है, तो जानने की इच्छा प्रकट करता है। ओके, नेक्स्ट, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कपी नहीं है? कपी नहीं है तो भाई कौन सा कपी नहीं है? जो लंगूर होते हैं वो हमारे कपी नहीं होते, तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब ये कह रहा है कि मानव सदृश लघुत्तम कपी कौन सा है? तो वो बोलता है भाई गिबन। ठीक है, तो यहाँ से हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है। गिबन क्या होता है? गिबन हनी कपी की श्रेणी में आते हैं। ये छोटे आकार के कपी होते हैं, जैसे चिंपैंजी, गोरिल्ला और ओरियंग उटान बड़े आकार के कपी होते हैं तथा ये महाकपि की श्रेणी में आते हैं। इनको याद कर लेना, जो कि मानव दृश्य लघुत्तम कपि होते हैं गिबन। ठीक है, जैसे गोरिल्ला हुआ हमारा, चिंपैंजी हुआ और ओरोंगा जैसे आकार के, इन्हें बोलते हैं मानव स्पेरिंग कपि। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि नील गाय निम्नलिखित में से किस कुल में आती है? भाई नील गाय जिस तरीके से दौड़ती है तो वो भाई वो हिरन के कुल में आती है, तो यहाँ से हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि निम्नलिखित में से किस जंतु में में खुर नहीं पाए जाते? किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? तो भाई किस में नहीं पाए जाते? खुर हमारे गीदड़ में नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, गीदड़ में नहीं पाए जाते, जैसे आपके डॉग हैं उनमें भी हमारे क्या है, खुर नहीं होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है? कौन कीट नहीं है? तो भाई मकड़ी जो होती है वो हमारी कीट नहीं होती है। ठीक है, मीट कीट नहीं होती है मकड़ी हमारी, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बार बार पूछा गया है, ये पीसीएस लेवल तक भी पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त वाइट होता है यानी सफ़ेद होता है? भाई किस चीज़ का होता है? तिल चट्टा जो होता है इसका वाइट सफ़ेद हो, यानी रक्त जो होता है सफ़ेद होता है, जो ब्लड होता है इसका वाइट होता है, इसको याद कर लेना। ये क्वेश्चन आपका Railway तो पूछ ही रहा है, मगर ये पीसीएस तक के लेवल के क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा है, वो हमारा तिलचट्टा होता है, ये बार बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि जब चींटियां काटती हैं तो वे अंत संपेक्षित करती हैं, तो वो कौन सा वो होता है? तो बायोफॉर्मिक अम्ल होता है। ये क्वेश्चन भी बार बार हमारा पूछ रही है Railway, NTPC GROUP D हुआ चाहे हमारा लोको पायलट हुआ था, इनमें ये पूछे थे। और फिर वही Railway का क्या है, एक ही पैटर्न है, यानी कितना भी पुराना पेपर हो वो उसी को रिपीट करती है, मगर कुछ क्वेश्चनों को चेंज कर देती है। चेंज का मतलब इतना हार्ड भी नहीं देती कि वो हाँ बिल्कुल बच्चा घबरा जाए कि हाँ जी अब 2000 में हो रहा है कि हाँ जी यानी हमारा एक करोड़ कम से कम 25 लाख फॉर्म भरे हैं तो इसका हार्डनेस इसने कर दी जाए कि हाँ बच्चा डर जाए। बिल्कुल बच्चे भाई तुम्हारे 95 कोई तो 85, यानी सही 80 से ऊपर प्लस क्वेश्चन करके आ रहे हैं, ठीक है। जबकि नेगेटिव मार्किंग वन बाई थ्री होने के बावजूद भी, one by three negative marking होने के बावजूद भी इतने बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट और लास्ट नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस ग्रुप के जंतु प्राय रात्रिचर होते हैं? किसके होते हैं रात्रिचर? आपको पता होगा। देखो हमारा जो मच्छर होता है वो रात्रिचर होता है, चमगादड़ होती है वो रात्रिचर होता है, उल्लू होता है वो भी रात्रिचर होता है। तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, हमारे आज के 51 क्वेश्चन जो कि Railway NTPC के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ये जो वो क्वेश्चन है जो कि आपके 28 दिसंबर और 29 दिसंबर को आए हैं, ठीक है। और यही क्वेश्चन फिर बार-बार रिपीट हो रहे हैं, हर शिफ्ट में वो हर क्वेश्चन को रिपीट कर रहा है बार-बार, ठीक है। तो पूरा पढ़ें प्यारे दोस्तों, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर नए थे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए, और आप हमें फॉलो करें टेलीग्राम पर, वहाँ पे आपको general science और आपके फिजिक्स केमिस्ट्री सब तरीके के क्वेश्चन मैं डाल रहा हूँ, वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और हर वीडियो का लिंक आपको मिलेगा, और जो भी नोटिफिकेशन आपका Railway की तरफ से मिल रहा है कि कब से स्टार्ट होने वाले हैं, 1 जनवरी या 2 जनवरी को उन्हों के पास फिर मैसेज आने वाले हैं। जो बच्चे अभी रह चुके हैं उन्हों का एग्ज़ाम फिर होगा, फिर शेड्यूल तैयार हो चुका है। 16 जनवरी से फिर आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे, पूरे फरवरी तक चलने वाले हैं। फरवरी की किस डेट तक अभी तो पता नहीं है, मगर आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. <coughs>